फ्रीम्स यानि की सपने इन्हें पूरा करना आशान नहीं है इस रास्ते में आप कई बार ठोकर खाएंगे और हर ठोकर के बाद बुरी तरह गिरेंगे ऐसा महसूस होगा जैसे आप हार चुकी हैं आप में आगे बढ़ने की शक्ती नहीं है उठने की ताकत नहीं है आपको लगेगा कि अब एक ही रास्ता बचा हुआ है हार मान जाना ऐसा लगेगा मानों जिंदगी ने आपको हरा दिया है जैसे आप बुरी तरह हार चुके हैं उस समय आपको कोई रास्ता नहीं दिखेगा लेकिन यही समय है जब आपको उठना है यही समय है जब आपको हर परेशानी को परेशान कर देना है इस दुनिया में हर इंसान हारता है लेकिन हर कोई हार कर जीतता नहीं है उसे मात नहीं देता, उसे जवाब नहीं देता आप किस भीड का हिस्सा हो जो कठनाई के सामने खुटने टेक देते हैं उनका या फिर उन लोगों में से एक हैं जो हर कठनाई का जवाब देती है यही समय है उठो और उसको जवाब दो यही समय है जब यहां तो वो प्राबलम खत्म हो जाएगी या फिर आप बताईए कि आप हार मानने वाले हैं या फिर उसे हार मनवाने वाले हैं ये फैसला आसान नहीं है इसके लिए साहस चाहिए इसके लिए आत्म विश्वास चाहिए और इसके लिए चाहिए त्रड़ निश्चे जब दुनिया आपको हारा हुआ मान चुकी हो तो उठना आसान नहीं लेकिन ध्यान रखना आपके अंदर वो आग है जिसे जलाने का साहथ सभी नहीं कर बाते है जिसे उन्होंने शांत रखा हुआ है लेकिन क्या वो आग आपकी नसों में ज्वाला बन कर दौड़ती है क्या आप सच में अपने ड्रीम्स पूरे करना चाहते हैं क्या आप अपने ड्रीम्स के लिए लड़ सकते हैं अगर हां तो अपने अंदर की आग को बाहर आने दो और अपने dreams को पूरा करने में लग जाओ जल्दी करो और आपने dreams को पूरा करने में लग जाओ लेकिन ध्यान रखना शिर्फ देखने से कोई dream पूरा नहीं होता ये पूरा होता है इच्छा से ये पूरा होता है कड़ी मेहनत से लोग आपका मज़ाग उड़ाएंगे आपको हार मानने की सलह देंगे लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता ये आपका ड्रीम है और इसे आपको ही पूरा करना है कोई आपकी मदद नहीं करने वाला कोई आपके साथ नहीं चलने वाला बस एक को छोड़को और वो आप खुद है अपनी लिमिट्स को क्रॉस करके ही आप अपने ड्रीम्स को पूरा कर सकते हैं आपकी काबलियत पर कोई विश्वास नहीं करेगा लेकिन आपको सिर्फ एक ही व्यक्ति का विश्वास चाहिए सिर्फ एक ही व्यक्ति आपका साथ देगा और वो है आप खुद इस दुनिया में हर व्यक्ति के ड्रीम्स होते हैं आप पहले नहीं हैं लेकिन एक बात ध्यान रखना दुनिया के कई लोग अपने ड्रीम्स को जी रहे हैं उन्होंने सभी को दिखा दिया है कि वो काबिल है सब जानते हैं कि वो काम्याब हो चुकी है